आज हम बात करने वाले हैं rain forest of the sea और ये है Coral. Coral बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए भी और मरीन लाइफ के लिए भी। तो चलिए कुछ Facts पे बात करते हैं। Coral Reef लाखों अलग अलग जानवरों का एक समूह है जिन्हें Coral पॉलिपस कहा जाता है और इसलिए Coral एक लिविंग क्रिएचर है। Coral के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि कुछ प्रजातियां बाइसेक्सुअल होती है, जिसका अर्थ है कि एक Coral पॉलिप एक ही समय में अंडे और स्पर्म दोनों का उत्पादन कर सकता है। सॉफ्ट Coral कई मछलियों को प्राकृतिक आवास प्रदान करते हैं। शोर्स और कोस्टलाइन के पास स्थित ये तूफान और बाढ़ के विरुद्ध नेचुरल बैरियर उत्पन्न करते हैं। Coral Reef तटों पर आने वाली 97 परसेंट वेव एनर्जी के विरुद्ध एक बफर प्रदान करती है। वहीं हार्ड Coral तब बनते हैं जो पॉलीपस समुद्र जल से कैल्शियम कार्बोनेट को एब्जॉर्ब या निकालते हैं, जिससे पॉलीपस के शरीर की रक्षा के लिए एक टिकाऊ और चट्टान जैसा कठोर एक्सोस्केलेटन बनता है। 1993 की रिपोर्ट बताती है कि 70 से 90 million ton carbon per year ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं या बोल लीजिए कार्बन सिंक ये कर लेते हैं और इसलिए इन्हें समुद्र का वर्षावन कहा जाता है। Coral प्रचुर मात्रा में मिनरल का एक अच्छा स्रोत है। ये पोटेंशियल मेडिसिन देते हैं जो कैंसर, गठिया और जीवाणु संक्रमण जैसी दुर्लभ और घातक बीमारियों के इलाज के लिए महत्वपूर्ण है। Climate change के कारण हीट वेव बढ़ रही है और इसी कारण Coral अब ब्लीच हो रही है और इन्हें संरक्षण की ज़रूरत है। जैसा कि हम जान ही चुके हैं, Coral पृथ्वी के स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, तो अब हमारा कार्य है इन्हें बचाना।